Hello everyone, welcome to Parul food corner. आज मैं बना रही हूँ भरवा बैंगन और मौसम बहुत अच्छा है, इसलिए आज मैं बाहर बना रही हूँ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
यहाँ पर ये मैंने छोटी साइज़ के बैंगन लिए हैं। अब मैं ये जो बैंगन का डंठल है इसे काट दूँगी। यहाँ पे मैं पूरा डंठल नहीं काट रही हूँ, सिर्फ आधा डंठल ही काट रही हूँ। जो आधा डंठल है वो हम सब्जी में यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से मैं सारे बैंगनों के डंठल काट लूँगी। यहाँ पर ये मैंने सारे डंठल काट लिए हैं, देखिए। अब हम अपने बैंगन का मसाला तैयार करते हैं जो हम इसमें भरेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी और दो चम्मच धनिया पाउडर, और इन्हें अच्छे से हम मिला लेंगे। इस मसाले को हम बैंगन में भरेंगे। जिन लोगों को बैंगन कम पसंद होते हैं या नहीं खाते, उन लोगों को भी ये भरवा बैंगन बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, बनते ही इतने टेस्टी है। तो चलिए अब हम अपने बैंगन में लगाएंगे चीरा। तो इस तरीके से मैं बैंगन में एक प्लस का साइन बनाऊंगी इस तरीके से, और बैंगन को अच्छी तरीके से खोल कर देख ले। कई बार क्या होता है बैंगन में कीड़े आ जाते हैं, इस तरीके से चेक कर ले और अपना मसाला इसमें अच्छे से भर दे। मैं इस तरीके से बैंगन को खोल के मसाले को अच्छे तरीके से इसमें लगा दूंगी। और ये काम आप थोड़ा सा जल्दी कीजिए ताकि हमारे जो बैंगन है वो बिल्कुल भी काले ना हो। अगर हमारे बैंगन काले हो जाएंगे तो फिर उनका टेस्ट थोड़ा कड़वा आता है। इसी तरीके से मैं अपने सारे बैंगन में चीरा लगाकर और इनमें सारा मसाला भर लूँगी। भरवा बैंगन की ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसके लिए फ्रेश बैंगन ही लीजिए। इसके जो डंठल है उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है क्योंकि हम इसके डंठल को भी सब्ज़ी में यूज़ करेंगे। ये देखिए मैंने अपने सारे बैंगन में मसाला भर लिया है। अब हम इनको करेंगे फ्राई। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया है। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले लीजिए। अब मैं इसमें अपने ये बैंगन डाल दूँगी। गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम ही रखिए। मैं यहाँ पर सारे बैंगन डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने अपने सारे बैंगन कढ़ाई में डाल दिए हैं और गैस का फ्लेम मीडियम है और इसमें मैं ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए छोड़ दूंगी। दो मिनट बाद मैं ढक्कन हटाऊंगी और बैंगन की साइड बदल दूंगी। इस तरीके से आप चमचे से सारे बैंगन को अच्छे से चला दीजिए ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। और फिर से मैं ढक्कन लगा दूंगी। फिर से मैं इनको दो मिनट के लिए छोड़ दूंगी। दो मिनट बाद मैं फिर से ढक्कन हटाऊंगी। ये देखिए हमारे बैंगन अच्छे से फ्राई हो रहे हैं, लेकिन हमें इसमें पूरा नहीं पकाना है, हमें इसमें फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। बाकी के फिफ्टी परसेंट बैंगन हम अपने ग्रेवी के साथ पकाएंगे। अब मैं इन बैंगन को एक प्लेट में निकाल लूँगी। आप एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में छोड़ते हुए इन बैंगनों को निकाल लें। ये देखिए मैंने यहाँ पर सारे बैंगन निकाल लिए हैं। अब इसी बचे हुए तेल में मैं लगाऊंगी तड़का। यहाँ पर मैंने डाला है तेज़ पत्ता और जीरा। जीरे को मैं अच्छे से चला दूंगी।
जीरे के चटकते ही अब मैं इसमें डालूँगी प्याज का पेस्ट। ये मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट बना के रखा हुआ है, ये इसमें मैं डाल दूँगी। आप यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन प्याज के पेस्ट डालने से हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनती है, इसलिए मैंने यहाँ पर प्याज का पेस्ट डाला है। और प्याज का पेस्ट डालते ही मैं इसे चला दूँगी। गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम ही रखिए। और जब तक हमारी प्याज भूनती है तब तक हम अपने लहसुन कूट लेते हैं। मैं यहाँ पर लहसुन कूट रही हूँ। और लहसुन कूटने के बाद मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर अच्छा आएगा। यहाँ पर आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक। बीच बीच में आप प्याज को चला दीजिए ताकि हमारी प्याज इवनली अच्छे से पक जाए और जले ना। और ये जो हमने मसाले लिए हैं इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालकर एक पेस्ट बना लूँगी। इस तरीके से जब हम मसाले डालते हैं तो मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। प्याज के भूनते ही मैं इसमें दो कटी हुई हरी मिर्चें डाल दूँगी और हमारे मसाले का पेस्ट भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छे से चला दूँगी। मैंने यहाँ पर हरी मिर्चें थोड़ी मोटी काटी है, आप चाहे तो यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी डाल सकते हैं। मुझे यहाँ पर थोड़ी मोटी मिर्चें अच्छी लगती हैं। और इस मसाले को अब हम पकने देंगे। ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से पक गया है, इसने तेल छोड़ दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी टमाटर। मैंने यहाँ पर दो टमाटर का पेस्ट बनाकर रखा है, ये मैं इसमें डाल दूँगी। ये पेस्ट हमने इसलिए बनाया ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो स्मूथ बने। आप यहाँ पर बारीक कटे हुए टमाटर भी डाल सकते हैं। इसे भी मैं अच्छे से चला दूँगी और ढक्कन लगाकर अब मैं इस मसाले को पकने दूँगी पाँच मिनट के लिए। मसाला अच्छे से पक गया है। मैं अब इसमें डाल दूँगी ये baingan. baingan को इसमें डालकर मैं चम्मच से इनको मिला दूँगी ताकि ग्रेवी और baingan अच्छे से मिल जाए और हमारा जो मसाला है baingan के चारों तरफ लिपट जाए। मैं आज बाहर बैठकर ये सब्ज़ी बना रही हूँ। यहाँ पर थोड़े बादल आ गए हैं जिसकी वजह से आपको लाइट में थोड़ा सा फ़र्क लग रहा होगा। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी। मैं यहाँ पर सिर्फ आधा कप पानी डाल रही हूँ ताकि हमारी जो ग्रेवी है बहुत ज़्यादा पतली ना हो। और अब मैं इसे ढक्कन लगाकर छोड़ दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। यहाँ पर ये मैंने ढक्कन लगा दिया है और गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम ही रखिए। दस मिनट बाद मैं एक बार ढक्कन हटा के देखती हूँ। ये देखिए हमारे baingan कितने अच्छे से पक गए हैं। आप इन्हें एक बार इस तरीके से चला दीजिए। हमारे ये baingan बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.